वेल्कम बैक टू जी एसे जी टेक ऑनलाइन क्लासिस दोस्तों मैं हूं गुपाल सर्मा और आप देख रहे हैं टेली एस्टेप पैस्टेप कम्प्लीट टुटोरियल 2018 प्रिवियस वीडियो में दोस्तों हमने आपको जनरल वाउचर के बारे में बताया था जिसमें आप एडजेस्टमेंट की इंट्री पास कर सकते हैं चाहें आपका वो डेप्रेशेशन से संबंधित हो या दूसरे किसी तरह के एडजेस्टमेंट हो आज हम लोग इसी टॉपि हम लोग कोई product या कोई service परचेश करते हैं service तो कम ही लेकिन अगर हम लोग product परचेश करते हैं और उसमें किसी तरहा का कोई problem होता है हम उसे return कर देते हैं तो इस इस्थिति में हम एक return के इंट्री पास करते हैं ताकि हमारे पर liability कम हो जाए क्योंकि हमने जिन से परचेश किय तो credit पे किया है और हमारे पे liability बनी हुई है अब अगर उसमें से कुछ product हमने return कर दिया तो हम चाहेंगे कि हमारी liability में से वो less हो जाए आनि उतना amount हमरे account में से हटा दिया जाए तो इसके लिए हम अपनी party को एक debit note issue करते हैं debit note आनि purchase return सबसे पहले purchase return की entry करने के लिए हमें purchase return feature को enable करना पड़ेगा इसके लिए gateway of tally में रहते हुए F11 दबाएं या यहाँ पे feature पे click करें आपके सामने company feature का option आ जागा यहाँ पे आपको accounting features में जाना है यहाँ पे आने के बाद दोस्तों इधर invoicing में आपको तीन option मिलते ह और record credit note in invoice mode and record debit note in invoice mode इसे आपको enable कर लेना है यहाँ click किजे y किजे tap button press किजे दूसरे को भी y किजे और तीसरे को भी y किजे यहाँ पे अभी हमें credit note की कोई आवसकता नहीं है किन्तु आगे के वीडियो में जब मैं आपको credit note के बारे में बताऊंगा तो उस समय के लिए हमने अभी ही enable कर लिया आप चाहे तो इसे disable भी रख सकते हैं no problem अभी आपको सरिफ debit note को enable करना है debit note और purchase return अब इसे हम लोग save कर देते हैं और gateway of tally में वापिस आ जाते हैं अब चलते हम लोग entry में accounting voucher में चलते हैं और यहाँ पे enter करते हैं अब suppose that किसी party से जिससे हमने purchase किया था माल लेते हैं कि coco pvt से हमने बहुत सारे product purchase किये थे उन्हें कोई product हमें return करना है अब जो return करना है उसका receipt हमारे पास होना चाहिए क्योंकि हमने coco से purchase किया है उसका invoice number होगा और उसका date भी होगा उसकी आवसकता अभी हमें पढ़ने वाली है दोस्तों मैंने previous वीडियो में आपक किसी भी voucher में रहते हुए किसी का भी receivable payable और उसका laser balance जो है वो देख सकते हैं यहाँ पर भी मैं वही इस्तमाल करने वाला हूँ यहाँ आप देख सकते हैं कि मेरे पास payable का एक option देख रहा है यह आपके पास नहीं दिख रहा होगा अगर आपने इस TDL का इस्तमाल नहीं क करना पड़ेगा और उसके against में आपको डेविट नोट पास करना पड़ेगा साथ ही आपको एक बात और धियान रखना है कि आप अगर monthly या quarterly जिस हिसाब से भी return फाइल करते हैं उसी के बीच में ही डेविट नोट का इस्तमाल कर लें otherwise अगर आप फाइल कर चुके हैं previous purchase का और फिर अगले session में आप जाके उसका return entry करेंगे तो maybe possible वो GST में upload नहीं होगा इसमें भी थोड़ा सा problem है और उमीद करता हूँ कि जल्द ही GST console इस पे भी ध्यान देगा और ये problem भी solve करेगा लेकिन बाकी detail के लिए आप अपने CSA consult कर सकते हैं कि किस तरह से उसे adjust किया जाए tally में कैसे implement करना है चलिए इसके बात करते हैं यहाँ पर मैं paypal पे click कर रहा हूँ अब जिस invoice का मुझे return करना है for example यहाँ पे हमारे बहुत सारे invoice नजर आ रहे हैं एक invoice हम लोग ले लेते हैं 1st September का हमारे पास एक invoice है Coco का जिसमें से हमारे पास total क्या है coconut oil जो है वो लिया गया है तो हम लोग चलिए Coco जो है इसमें से एक लिटर return कर देते हैं full to full और उसका amount हम लोग अपने liability में से less करवा देते हैं इसका invoice number हमें चाहिए invoice number यहाँ दिया हुआ है Coco slash August 009 और date कुन सा है दोस्तों 1st September का अब हमें यह entry करनी पड़ेगी अगर आप इस studio को इस्तमाल नहीं कर जाने के बाद laser में जाना है और laser में जाने के बाद आपको Coco open करना है जब आप Coco open करेंगे यहाँ पर आपको वो सारा detail मिल जाएगा कि कब किस से आपने purchase किया हुआ है यहाँ पर देखे सारी detail हमारे पास दिख रही है एक एक सारे detail को हम लोग यहां से देख सकते हैं हमारे प पर्टी लीटर के हिसाब से, यहीं चीज हमें चाहिए, और यह हमें आसानी से यहां पर पेबल पे क्लिक करने से मिल गया, अब हम लोग यहाँ से skip करते हैं और पहुंचते हैं एकांट वाऊचर में और एकांट वाऊचर में पहुंचने के बाद अब हमें open करना है डेविट नोट, डेविट नोट को हम लोग purchase return भी कह सकते हैं, तो डेविट नोट का shortcut होता है control F9, इसे प्रेस करें, डेविट नोट आपके सामने आ जाएगा, अब यह मांगेगा original invoice number, साथ ही कब आप return पास कर रहे हैं, सबसे पहले उस किया, अब यहाँ पे original invoice number हमें डाल देना है, आपको हमने बताया था, पेबल का इस्तमाल करके, आप invoice number देख सकते हैं, यहाँ में invoice number देख रहा है, कोको अगस 009, इसे हम लोग ले लेंगे, COCO, अबलिक, AUZ, और 009, यह invoice number था, उसका, टेब बटन प्रेस करेंगे, जिस तार को हमने टेब बटन प्रेस किया, यहाँ पे अगर आपका LR number वगेरा, motor vehicle number, date वगेरा है, तो वो सारा चीज फीड कर दें, और आगे बढ़ जाएं, यह महराष्ट की company है, इसका मतलब इसमें हमें IGST चार्ज करना पड़ेगा, क्योंकि हमारी company जारखन में है, इस तरह से यह एक interstate based transition बनता है, यहाँ पे हम लेंगे purchase, tap button प्रेस करेंगे, दोस्तों, space प्रेस करते हुए product का चुनाव करेंगे, जो हमें return करना हो, तो हमें return करना है coconut oil, इसे हमने ले लिया, एक लिटर हम return कर रहे हैं, एक लिटर हमने purchase किया था, और tap button प्रेस करते हुए आगे बढ़ें जब हम लोग tap button प्रेस करेंगे, तो charge करेंगे IGST, अब दोस्तों, एक और बात होती है, कि David note का इस्तमाल adjustment के लिए भी किया जाता है, suppose that आपको party बाद में जाके किसी तरह का discount देती है, तो उस discount को भी आप manage करने के लिए David note का इस्तमाल कर सकते हैं, यहाँ पे tap button प्रेस आगे बढ़ेंगे, तो tally 6.4 में एक नया option आया है, provide GST detail, यह पहले नहीं हुआ करता था, GST से पहले के जो tally थे उसमें नहीं मिलता है, अब यह नया चीज आ गया है, यहाँ पे yes करेंगे और interface करेंगे, और list of reason में जरूर चुनाव करें, otherwise आपको GST file करने में problem होगा, यह जो सटिक आपका reason हो, उस reason को चुन लें, जिसे यहाँ पे हमें क्या क्या मिल रहा है, sale return, post sale discount, ठीक है, deficiency in services, correction in invoice, correction in invoice, आगर आप किसी तरह का invoice में changing भी करते हैं दोस्तों, तो वो भी आप David note के द्वारा pass कर सकते हैं, previous video में भी हमने यह बाते बताए थी आपको, अभी से पास करते हुए, आप correction in invoice ले सकते हैं, और वहाँ पे आप show कर सकते हैं, कि इस invoice में किसी तरह का changing किया गया है, लेकिन फिलाल हमारे पास यहाँ पे किसी तरह का David note का नहीं है, तो हम लोग यहाँ से other का चुनाओ करेंगे, tab button प्रेस करते हुए, यहाँ पर supplier का David credit note number मांगा ज पास कर सकते हैं, और ध्यान रखें हैं, कि वहाँ पे reason का चुनाओं सही करें, अब इसका effect देखते हैं, दोस्तों हमें कहां कहां पढ़ने वाला है, तो सबसे पहले हम लोग चलते हैं, इसके बाद accounts book में चलते हैं, accounts book में जाने के बाद हम लोग laser में चलते हैं, और laser में हम ले लेते हैं कोखो PVT का सबसे पहले यहां पे हम लोग एफेट देख लेते हैं अभी हमारा लिया हुआ प्रियाट 1st October का एप्टू बटन करेंगे यहां पे प्रेस और यहां से डेट चेंज कर लेंगे सपोज़ाई 1st September से लेके हमने 1st October तक ले लिया अब आप देख सकते हैं कि यहाँ पे हमें एक entry नजर आ रही है डेविट नोट की जिसमें 157 रुपे 50 पैसे की डेविट entry नजर आ रही है दोस्तों आपके बहुत सारे comment मिल रहे हैं कि सर हमें GST में report नहीं नजर आ रहा है या day book में report नजर नहीं आ रहा है तो आपने वहाँ पे period का चुनाओ गलत किया है जैसे अभी आपने देखा कि यहाँ पे हमारा 1st October सेलेक्ट किया हुआ था हमें previous की entry नजर नहीं आ रहे थी तो आप F2 प्रेस करके अपना period जो है वो change कर लें आपको पूरी entry नजर आने लगेगी जहां से जहां तक आप चाहते हैं वहां से वहां तक का period में date आप hit कर दें यहां पे हमें तो entry नजर आ रही है दोस्तों अब escape करते हैं और चलते हैं वापीस डिस्प्ले में और यहां पहुंचते हैं history reports में और यहां GST में चलते हैं और हम लोग return की entry देखते हैं इसके लिए हम लोग GSTR2 में जाएंगे और यहां पे हम लोग वापीस date change करेंगे एप 2 बटन प्रेस करेंगे और यहां ले लेंगे first driver की इस अनि first से यहां से आगे लेते हैं अब आप देख सकते हैं हमारे पास credit debit note की एक entry दिख रही है 1500 रुपया का minus करते हुए यहां पे आपको सारा का सारा detail नजर आ जाता है किस से return किया गया कौन सा return किया गया है तो इस तरह से आप सारी entry debit note की pass कर सकते हैं और easily इसको अपने GST report में भी दिखा सकते हैं फिर भी अभी GST council में थोड़ी सी problem चल रही है वहां पे debit note pass नहीं होता अगर वो same month या same quarter के अंदर आप pass नहीं कर देते हैं तो अमीद करता हूं दोस्तों यह video आपके लिए helpful होगा प्लीज video को like करें दोस्तों के साथ share करें और ऐसा ही topic के अलग video देखने के लिए हमारे channel के playlist का आप इस्तमाल कर सकते हैं playlist के लिए आप वीडियो के नीचे GSCG टेक लिखा हुआ मिल जाएगा उस पे click करें आप हमारे main channel page पे आ जाएँगे यहां आने के बाद आप playlist पे click कर दे और scroll करें यहां पर आपको तरह तरह के अलग-अलग topic के playlist मिल जाएँगे जिनमें आपका coral row भी है, technical series भी है, excel भी है तो पुराने GST से संबंदित बहुत सारे वीडियो हमने पहले भी दे रखे हैं और अभी एक नया tutorial series हमने श्टार्ट किया था 2018 जिसमें हम Tally को step by step लेके चल रहे हैं आप यहां से इसे click करें, click करने पे आपके सामने एक नया page खुल के आ जाएगा जहां पे आपको सारे के सारे वीडियो step by step नज़राएंगे आनी 1,2,3,4,5 से लेके अभी तक आनी 24 वीडियो जो upload हो चुके हैं 25 वीडियो तक वो सब नज़राएंगे तो आप step by step सारे वीडियो को देख ले दोस्तों तो आपका टैली का जो problem है वो उमीद करता हूँ कि solve हो जाएगा तो दोस्तों हम मिलते हैं next वीडियो में तब तक आप देखते रहें सीखते रहें वीडियो को like करें दोस्तों के साथ share करें और first time हमारे अगर चैनल को देख रहे हैं तो subscribe करना ना भूलें बाई, take care, जैहिंद